ये ट्रेन फूल स्पीड में चल रही थी तबी इस भाई ने ट्रेन की चैन को खीच दिया इसके बाद ट्रेन रुख गई लेकिन ट्रेन क्यूं रुखी चलिए मैं आपको बताता हूँ लेकि ट्रेन के पाईये के पास दो ब्रेक होता है जो कि हमेशा पाईये से चिपका रहता है जब लोको पाईलट को ट्रेन चलाना होता है तब वो एक पाईये से सारे प्रेसर भरता है जिससे ये ब्रेक पाईये से दूर अड़ता है और ट्रेन दोड़ने लगती है लेकिन इस पाईप से pressure को भरा गया है, उस पाईप का एक धकन खुल जाता है, जिससे सारा प्रेशर बाहर निकल जाता है, फिर ट्रेन काब्रेक वापस पहीज से चिपक जाता है, जिससे ट्रेन कुछ दूर चलके रुख जाती है,